नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूस निशन में आपके साथ अखिल गुपता पाकिस्तान की तेज गेदबाज हारिस राउफ का नाम आपने सुनाई होगा जिहां वही हारिस राउफ जिनको 2022 के T20 World Cup में MCG के मैदान पर विराट कोरी ने लगातार दो गेंदो पर दो चक्के जड़े थे चक्के तने जबरदस थे कि उनको अभी तक याद किया जाता है उन्ही हारिस राउफ से जोड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है हारिस राउफ का अपने ही क्रिकेट बोर्ड याने कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड PCB से एक बड़ा विवाद हो गया है विवाद भी ऐसा हुआ है कि PCB ने अब हारिस राउफ को central contract से बाहर कर दिया है जी हाँ, PCB ने heart rescue का central contract रद कर दिया है, अब उनको central contract से बाहर कर दिया गया है, पहले वो central contact में category B का पार्ट थे, लेकिन अब वो इसका हिस्सा नहीं है. ये फैसला इसले लिया गया क्योंकि heart Give और august इंवरी में ऑस्टेलिया दोरे पर जाने से मना कर दिया था. वन्डे वर्लकप 2023 के बाद पाकिस्तान फ्रिकेट टीम को दिसम्बर और जिन्वरी में आस्ट्रेलिया के दोरे पर जाना था जहां पर तीन टेस्ट मैच की सीरीज खेली गई थी इस सीरीज के लिए हारेस राउफ का चैन भी किया गया था लेकिन टीम में चुने जाने के बाद हरेस राउफ ने अपना नाम वापस लिया और कहा कि वो वर्कलोड मैनेज को करने के चलते इस सीरीज का इस्सा नहीं होंगे उन्होंने अपने नाम वापस लिया लेकिन इसके कुछी समय बाद वो आस्टेलिया में ही बिग बैश लीग खेलने चले गए बिग बैश लीग में वो मेलबन स्टार्स की और से खेले थे इसके बाद PCB उसे काफी नारास था क्योंकि आप उस्टेलिया के लिए बिग बैश लीग खेलने चले गए उन्हें पाकिस्तान के लिए टेस्ट क्रिकेट खेलने से मना कर दिया था इसे पहले आरिश राफ ने पाकिस्तान के लिए केवल एक टेस्ट मेच खेला है PCB इस बाद से नारास था और लगतार नारास चल रहा था और अब आसेंट्रल कॉंटेक्ट छीन लिया गया है वैसे आपको बता दे कि जब उस्टेलिया सीरीज से अपना नाबाफस लिया था तब पाकिस्तान त्रुके टीम के मुखे चैन करता वहाब रियास नेबिस पर चिंता जटाई थी नारास की व्यक्त की थी और ने अपने बयान में कहा था जब टीम के कुछ प्रमुक खिलाडियों के अन्फिट होने के बाद एक प्लेयर के तोर पर आपको ऐसी स्थिती में खुद आगे आना चाहिए और पाकिस्तान के लिए खेलने के लिए हमेशा तयार रहना चाहिए और वे भी जब जब आप सेंट्रल कॉंट्रेक्ट में शामिल हो हरेस्टाउफ को सेंट्रल कॉंट्रेक्ट से बाहर करने के बाद PCCIA ने एक ओफिशल स्टेटमेंट भी जारी किया PCB ने अपने वयान में कहा पाकिस्तान के लिए खेलना किसी भी खेलाडी के लिए एक सरवोच सम्मान और विचे शादिकार है किसी मैडिकल रिपोर्ट या उचित कारण के अभाव में पाकिस्तान की टेस्टीम का हिस्सा बनने से इंकार करना किंदरी अनुबंद का वास्त भी को लंगन है तो हायरेश रॉफ का सेंट्रल कॉंटेक्ट रत कर दिया गया है हायरेश रॉफ के अगर इंटर्नेशनल करियर की के बात करें तो अभी तक उन्होंने एक टेस्स मेज खेला है जिसमें एक विकेट दिया है, 37 बंडे में उनके नाम पर 69 विकेट दर्ज हैं, जबकि T20 इंटरनेशनल में हारिस रॉफ ने 66 मैजों में 90 विकेट चुटका हैं हारिस रॉफ की गिंती पाकिस्तान के स्टार तेजगे इतमाज में की जाती है, कास तोर पे फटाफट क्रिकेट यानि के T20 क्रिकेट में वो पाकिस्तान के सबसे बड़े खिलाडियों में से एक हैं PCB ने ना सिर्फ उनका सेंटरल कॉंट्रेक्ट रद किया है बलकि उन पर एक बैन भी लगाया गया है अब हारिस रॉफ 30 जून 2024 तक कोई भी विदेशी प्रेंचाइजी लिग नहीं खेल पाएंगे इसके लिए PCB उनको No Objection Certificate NOC नहीं देगा यानि कि 30 जून तक वो किसी भी विदेशी T20 लीग में खेलते हुए नज़र नहीं आएंगे अलाकि 17 फरवरी से PSL शुरू हो रहा है पाकिस्तान सूपर लीग शुरू हो रही है इसमें वो खेल सकते हैं क्योंकि ये PCB की Local League है लेकिन उसके अलावा वो 30 जून तक किसी भी लीग का हिस्सा नहीं होंगे तो हारिस रॉफ को Central Contract से बाहर कर दिया गया है वाकि में ये उनको बड़ा जटका लगा है और आपको बता दें कि और पाकिस्तान के बीट जो 3 मैचों की टेस्स सीरीज के ली गई थी उनमें पाकिस्तान को 3 मैचों में हार का सामना करना पड़ा था इसके बाद ये विवाद और गया रहा हो गया था कि अगर हारिस रॉफ टीप के साथ होते तो तेज गित बाजी में थोड़ा अनुभव मिलता इस कबर पर आपकी क्या रहा है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इनने तमाम बड़ी खबरों के लिए बने रही है यूज नेशन के साथ